तो आज से अराउंड मैंने चार या दो में दो या चार मेने पहले वीडियो बनाएती अबाउट ग्रांड आरपी में तुम कौन सा-कौन सा रिकॉर्डर यूज कर सकते हो अब ही देखो उस वक्त वह जितने अबर रिकॉर्डर में उस्व्कत आलाउड थे यूज करना उस वक्त इवन ये भी रूल था कि आप कौन सा भी रिकॉर्डर यूज कर सकते भो ao ز्य अं показыв शारे ओवर्ले रिकॉर्ड कर रह regular कर रहा है ठीक है अब भी दो दिन पहले मुझे एक स्क्राइबर का डिस्कॉर्ड में मेसेज आया एवन मैंने कमेंट भी देखा कि बैंडी का हम यूज करने से उनको बान पड़ रहा है फॉर्दर मोर थोड़ा बहुत इंक्वाइडी करने के बाद मुझे यह चीज पता चली कि यह लोग में दो रूल नए लाया है निकाल भी दिये इवन आज एक नया रूल भी आये अगर मैं आज खेल रहता है मुझे एक नया रूल भी पता चला क्या है मैं आपको पताता हूं सबसे पहले रूल ज़ो लोग नना आज किया है वो है कि आप कौनसा भी स्कूर्ड नहीं यूज करते हैं चाहे हो ओवरले रिकॉर्ड कर रहा हो यह नहीं कर रहा हो ठीक है, they are not giving any shit अगर तुम कौन सा भी recorder यूज़ करो, ठीक है, तुम सिर्फ तीन ही recorder यूज़ कर सबते हो, all over कितना भी तुमको धुंडो, ठीक है, अगर ये तीन के अलावा तुम्हारा कोई option नहीं है, then you have to change your system, that's what admins are saying, ठीक है, सेकेंड जो है, तीन recorders अलाव किया है, सिरिफ तीन recorders के अलावा कर तुमने कौन सा भी recorder यूज़ किया, तुमको ban दे दिया जाएगा, for 30 or 60 days, 6.17 कुछ तो rule है वो, तीसरा ये लोग ने नया रूल एक इंट्रड्यूस किया, इन सिटी, ये लोग रूल इंट्रड्यूस करते तो ये लोग कम बताते, बट इस ताम बताया है ये लोग ने, कि तुम कौन सा भी amount reselling वाला नहीं कर सकते, समझो, for example, तुम एक गाड़ी लेते, समझो, तुम कमाचो 350K आता है, कमाचो लेते हो 100K में, और उसको तुम 1 million में बेचते हो, तो ये scamming अंडर प्लेयर आता है, और इसके लिए तुमको permanent band दिया जा सकता है, तो ये भी एक नया रूलाड़ी किया है, लेकिन हम इस पर नहीं बात करेंगा, जो हम topic पर बात करते है further, स्क्रीन पर मैं तुमको दिखा रहा हूँ, NVIDIA, AMD and MEDAL, ये तीन ऐसे ही softwares है, जो तुमको यूज करने के लिए अलाव कर किया गया है via grand RP, अभी इसमें दो चीज़े मैं आपको बताता हूँ, possibilities क्या-क्या है, तीन possibilities है, सबसे पहला गर आपका graphic card अगर GTX रहेगा, RTX रहेगा, NVIDIA का रहेगा या Zotac Gaming का रहेगा या NVIDIA related रहेगा, तो मैं prefer करूँगा आप NVIDIA graphic card यूज करो, तो उसके बाद आपको access दे देता है, इसमेरा भी graphic card 1650 है, तो मैं यहाँ पर मुझे प्रोविजन दे देता है, अल्ट-Z दबाओगे, आप स्क्रीन पे देता है, इंस्टेंट, रिप्ले, रिकॉर्ड, ब्रॉड्कास्ट का, ठीक है, बैसमें ब्रॉड्कास्ट का फरक है कि जोड़ की प्रॉड और शोके वोड्का वहां अपर यूट्र? का यूट्यूब पे होता है तो दूसरे प्लैटफॉरम पर होता है, यहाँ पर जब 백 प्रॉड्व राम आपका जो ग्राफिक काड अगर हो एमडी है तो उसके साथ उसका फीचर आजागा कि आपको उसका रिकॉर्डर जो स्ट्रीम है रिकॉर्डिंग वाला अप्लिकेशन उसको आप डाउनलोड कर सकते हो ठीक है मुझे यह बात पता नहीं है कि अगर अगर अपका जीफोस का ग्राफिक काड अब यूज कर सकते हो कहने वह आप एवाद चेक कर लेना विकाज में को कोई आई डैने इस चीज़ का फिर अभी कुछ लोग का ग्राफिक का ना एमडी होता है ना जीफोस होता है इंटी में से आरण 600 MB तो सरिफ मेडल खाता है मैंने यूज किया था जब मेरे पास RAM RGB ता और मैं 1710 पर खेलता था तब मैंने मेडल यूज किया था और भाई मेरा गीम इतना लेटिंसी पर चल रहा मता मैं डबली अगर अभी दाबार हो तीन सेकंड बाद मेरा गारे चल रहा है तो वीडियो के से गलत इंफोर मेशन शेर होरी उस वह बराबरत अभी गलत हो रही है इसको से वह हटा रहा हु है and same thumbnail में इस पर डाल रहा हूँ so that आपको भी लगे कि हाँ तो कुछ तो अलग है। इसकी सेम थमनेल यहां पर आ जाएगा और यह सिर्फ तीन ही आलाव करके रखा है लोग ने ठीक है बाकी तुमको वीडियो पसंदे तो लाइक करना चानल पर नहीं सब्सक्राइब करना मिलते तुम से अगले डुक लिए तब तके श्टेटून अटाटा बाबाई